ये जिप्सम की मिट्टी है पूरी, ये देखो कब इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर, ये बॉर्डर का टावर है ये।
ये एक हज़ारों साल पुराना है। बस ये जो पाकिस्तान का वैसे तो इस दिशा में तो है सुल्तान का बेड़ा गांव।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे हैं। दोस्तों मैं हूं अभी इस टाइम पर अपने भारत पाकिस्तान बॉर्डर के पास में और मैं एक गांव में रुका हुआ हूं। अभी मैं यहां पे आया था सांचू पोस्ट देखने के लिए और हम लोग क्या थोड़ा लेट हो गए थे, इसी वजह से अभी मैं रुका हूँ सांचू गांव में। और यहाँ के जो लोग हैं इतने अच्छे हैं, तो हम लोग यहाँ पे बस पूछ रहे थे तो उन्होंने हमारा स्वागत किया भाई और हमें चाय वाय पिलाई और रुकने के लिए उन्होंने हमसे बोल दिया। और आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ भारत पाकिस्तान बॉर्डर के पास में जो गांव है उनका रहन सहन, उनकी village life मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को पूरे मज़े से देखिए। शाम का टाइम है और अभी हमारी जो सीरीज़ है वो राजस्थान की सीरीज़ चल रही है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अभी आप देखोगे ना तो हम लोग देखो, अगर आपको दिखेगा तो ये देखो अपने बीएसएफ का ट्रक है, एक जवान लेके जा रहा है। तो बीएसएफ आर्मी के लिए एक जय हिंद ज़रूर लिखना दोस्तों। तो यहाँ पे देखो हम लोग गांव में रुके हैं, तो यहाँ पे ये चौधरी हैं जिनके हम घर पे अभी रुके हैं, शाम का वक्त है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो इनके जो खेती के जो संसाधन हैं वो सारे यहाँ पे रखे हुए हैं। उधर कुछ हल रखे हुए, इधर ट्रॉली है और कुछ हल हैं। और यहाँ पर ये बिजाई मशीन है और ये गोड़ी वगैरह का सामान है। और देखो इधर अगर आप देखो तो ये जो आपको फसल दिख रही है ना, ये जो फसल है ये मोठ की फसल है। ये यहाँ पे मोठ की फसल है। और यहाँ का जो वातावरण है इतना शांत वातावरण है और इतना शुद्ध वातावरण है, बहुत ज़्यादा। और <clears throat> यहाँ पर देखो एक नींबू का पेड़ है, एक नींबू का पेड़ वहाँ पे है। और अगर मैं आपको बताऊँ तो देखो अगर आपको दिखेगा ना, यहाँ से थोड़ा सा ही दूर इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर है, यहाँ से थोड़ा ही, और उधर है सांचू पोस्ट। और इधर अपने भाई गांव के लोग खेतों में काम कर रहे हैं। और यहाँ पे देखो यह है मूंगफली की फसल। और अभी देखो मैं आपको ना यहाँ पे पुरानी चीज़ें दिखाऊंगा। और चलिए हम सर से बात करते हैं, इनसे थोड़ा जानते हैं और यहाँ का जो माहौल है उसके बारे में जानेंगे। सर राम राम, कैसे हो?
ठीक है सर।
क्या नाम है सर अपना?
हरी राम गोदारा।
हरी राम गोदारा।
हम्म, हम्म।
आइए। तो सर कौन सा गांव है ये?
ये सांचू गांव।
सांचू गांव है, भारत पाकिस्तान बॉर्डर के पास में,
हम्म। हाँ, मात्र एक किलोमीटर दूर।
मात्र एक किलोमीटर है।
हम्म।
ये जो ये ये धोरे दिख रहे हैं इसके पास में ही होगा बॉर्डर।
हाँ, बस ये जो दिखाई दे रहे हैं ना, वो इस बॉर्डर एरिया ही है।
हाँ, ये बॉर्डर एरिया ही है, बॉर्डर एरिया ही है ना।
हम्म।
अच्छा, यहाँ पे आपको याद हो तो पाकिस्तान का कौन सा गांव लग जाता है?
पाकिस्तान का वैसे तो इस दिशा में तो है सुल्तान का बेड़ा गांव।
सुल्तान का बेड़ा, ये जो अपना ट्रैक्टर चल रहा है।
हम्म।
हाँ
हाँ, ये जो ट्रैक्टर चल रहा है इस दिशा में सुल्तान का बेड़ा गांव है और उसी गांव के नाम से सुल्तान का बेड़ा पोस्ट है।
हाँ, अच्छा, पाकिस्तान की तरफ सुल्तान का बेड़ा और सुल्तान का बेड़ा पोस्ट पाकिस्तान, पाकिस्तान की तरफ है।
हाँ हाँ हाँ, पोस्ट है हाँ।
ये अपना sanchu post है इधर।
हाँ ये sanchu है।
और ये अपने घर परिवार के ही है या फिर ये मजदूर?
ये अपने मजदूर हैं।
मजदूर हैं।
हाँ अपने पास दो सौ बीघा ज़मीन है।
कितनी ज़मीन है अपने पास में? दो सौ बीघा ज़मीन है।
हम्म।
आओ इधर चलते, इधर हमें कुछ दिख रहा है यहाँ पे, ये क्या है ये?
ये ये गांव था ना पुराना, पुराना sanchu गांव था ये, बहुत बड़ा गांव था।
हाँ, कितना आ, कितना पुराना गांव है अपना?
ये काफ़ी पुराना है, अब हज़ारों साल पुराना गांव है ये।
हजारों साल।
हाँ
अभी इसमें घर कितने हैं टोटल?
अभी तो आठ दस घर हैं, दस से एक घर हैं यहाँ।
आठ दस घर हैं।
हम्म।
दोस्तों देखो यहाँ पे ना, देखो गांव में देखो ये गेट लगा रखा है बांस का, ये तार के साथ में बांस का गेट लगा रखा है ना यार, अच्छी बात देखो। और यहाँ का जो मौसम आप देखोगे ना बिल्कुल शांत है, कोई शोर शराबा नहीं, कोई पॉल्यूशन नहीं, बिल्कुल साफ सुथरा एकदम।
कुछ नहीं है, बड़ी ज़िंदगी आराम कटन लाग रही है।
हाँ, अपने यहाँ पे ये गाय भैंस वगैरह कितने हैं पास में?
गाय गाय काफ़ी है मेरे पास, गाय पंद्रह बीस गाय हैं।
हाँ, फसल कौन कौन सी करते हैं?
मूंगफली, अभी तो मूंगफली और मोठ बीज रखा है।
मूंगफली। हाँ, मोठ।
हम्म।
मोठ तो शायद दाल होती है ना?
हाँ दाल दाल।
दाल होती है।
हम्म।
अच्छा, ये ये झोंपड़े बने हुए हैं, ये ये गांव मजदूरों के हैं।
ये अपने मजदूरों के ही है।
उधर क्या स्कूल है वो पास में?
हाँ स्कूल भी है, स्कूल है, वाटर वर्क्स है।
वाटर बॉक्स है।
हाँ गांव में।
ये मस्जिद है, ये कितनी पुरानी है ये?
हाँ ये मस्जिद है, ये बहुत पुरानी है।
आओ नज़दीक से देख लेते हैं थोड़ा, नज़दीक से देख लेते हैं थोड़ा।
हाँ देख लो तो क्या दिक्कत।
अच्छा, यहाँ का आप हमें बताओ।
ये बोर्ड ले लिया
हाँ ये अरे हाँ, ये देखो दोस्तों, ये sanchu गांव है ना, जो देखो sanchu गांव का बोर्ड लग रहा है, और जैसे बोर्ड है ना, बोर्ड के पास ही में आ, सर की कोठी बनी हुई है यहाँ पे, sanchu गांव लिखा भाई देखो।
sanchu गांव का बोर्ड।
और ये, ये पाकिस्तान बॉर्डर, ये अपना india pakistan border है पास ही में, वहाँ से एक वो टावर भी दिखता है यहाँ से।
हाँ वो दिखाई दे रहा है, वो एकदम बॉर्डर पे, बॉर्डर का टावर है वो।
हाँ देखो, मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाऊं तो ये देखो, ये बॉर्डर का टावर है, ये दिख रहा होगा आप लोगों को, ये बॉर्डर का टावर है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अच्छा, यहाँ पे ये मस्जिद बना रखी है, तो यहाँ पे मुस्लिम भी रहते हैं?
हाँ पूरा मुस्लिम मुस्लिम इलाका ही था यहाँ पूरा।
पहले मुस्लिम इलाका था।
हाँ पूरा मुस्लिम।
ये क्या बना हुआ है, ये टूटा सा गायों का ठाण है।
ये तो ठाण है गायों का।
यहाँ का वातावरण बताओ, कैसे आपकी दिनचर्या रहती है, रहन सहन, खान पान क्या होता है आपका?
बड़ा आराम से ज़िंदगी जी रहे हैं यहाँ तो, बड़ी आराम है।
बड़ा आराम है। सुबह की दिनचर्या आ, कैसी होती है आपकी?
हम्म।
सुबह का क्या खाना पीना होता है आपका? जैसे आ, आप सुबह खड़े होते हो तो क्या खाना पीना रहता है और पूरा दिन कैसे गुजर जाता है?
सुबह सुबह चाय पी के खेतों में चले जाते हैं, मजदूरों को संभालते हैं, काम लगाते हैं उनको,
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
और फिर नाश्ता नुश्ता करके फिर चले जाते हैं। बस दिन भर खेत, बस दूध दही का।
दूध दही का खाना होगा पूरा, एकदम देसी बिल्कुल।
हाँ एकदम देसी।
हाँ। अच्छा, ये मस्जिद है, तो इसके बारे में हमें थोड़ा बताओ, ये कितनी पुरानी है और ये किसने बनवाई थी, याद है कुछ तो बताओ।
हाँ
आ जाओ सामने आ जाओ थोड़ा ना।
अभी तो याद तो ये क्या है, हम हम तो हमारे गाँव तो यहाँ पंद्रह साल हुए हैं।
पंद्रह साल हो गए आपको आए।
हम्म।
पता नहीं कितनी पुरानी है ये।
अच्छा, आप पंद्रह साल से इसको हम्म
यहाँ गांव में जो कब्रें हैं मुसलमान मुसलमानों की, यहाँ नज़दीक ही है, हाँ पास में है।
हाँ, कितनी दूर है यहाँ से? पास ही में। चलो कब्रें भी देखेंगे चल के। हम्म
तो वो कब्रें बता रही हैं कि भाई ये हज़ारों साल पुराना है।
हम्म यहाँ पे जो कब्र है वो मुसलमान लोगों की, जो यहाँ के अपने जो भारत की तरफ मुसलमान रहते थे उनकी कब्रें हैं।
हाँ हाँ हाँ,
तो ये मस्जिद तो काफ़ी पुरानी होगी। ये ये कौन से पत्थर से बनी है?
मस्जिद बहुत पुरानी है,
ये जिप्सम से।
ये जिप्सम से बनी हुई है। हम्म
दोस्तों देख सकते हो ये जो मस्जिद है ना, ये इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में है। और ये देखो जिप्सम से ये बनी हुई है। अगर आप देखोगे ना, मैं नज़दीक से दिखाऊं, देखो ये जिप्सम है। ये देखो जिप्सम का ये टुकड़ा है छोटा सा, और अभी तो इसके आगे का हिस्सा तो ये गिर गया है, ये ढह गया है पूरा। और देखो इसकी बनावट है, देखो कितनी प्यारी बनावट है। दो छोटी छोटी मीनार हैं और सामने ये गोल सा बना है और एक छोटा सा दरवाज़ा है। और इसके अंदर इसकी जो छत है वो भी अभी टूट गई है ऊपर से, इसकी जो छत है ऊपर से टूट गई है। अंदर से जो इसका आ, देखने का नज़रिया है, जो इसका व्यू है, दृश्य है, कुछ ऐसा है। तो आप लोगों ने कभी देखा नहीं होगा ऐसा नज़ारा। भारत पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में मस्जिद, और आ, इससे पता लगता है कि भाई हमारे यहाँ पे जो मुसलमान भाई हैं वो पहले से यहाँ पे आ, रहते थे। और जैसा कि सर ने बताया हमें कि यहाँ पर जो मुसलमान भाई हैं जो हज़ारों साल पुरानी उनकी कब्रें हैं, तो चलें सर उनको देख लेते हैं।
हाँ देख।
तो वो कब्रें हम लोग अब देखने के लिए जा रहे हैं। और यहाँ पे इनके खेत हैं काफ़ी। दोस्तों देखो गांव की लाइफ एक ऐसी होती है, आप लोग खूब समझ सकते हो कि भाई गांव में तो बिल्कुल शांत वातावरण होता है, दूध दही का खाना, देसी बिल्कुल प्योर रहना यहाँ पे भाई। और हम देखो सबसे बड़ी बात तो यह है कि भाई भाग्यशाली हैं, खुशनसीब है, इतनी दूर से मैं आया अलवर से। और यहाँ पर हम लोगों को अभी जब टाइम ख़त्म हो गया था sanchu पोस्ट देखने का, तो सर के यहाँ पे आए तो चाय पिलाई, पूरा इज्जत किया और रुकने के लिए भी व्यवस्था हो गई भाई। तो ये देखो कितनी अच्छी बात है। तो दोस्तों ये देखो ये पीर बाबा का स्थान है।
हम्म
इसका ये दादा पी, पीर हसन शाह बुखारी, इस पे ये 2015 में बनाया था क्या इसको?
हम्म हाँ, पहले ये ये इधर कच्चा सा था, पहले फौजियों ने बनाया वो टीन सेट से।
तो यहाँ पर अपने जो बीएसएफ वाले हैं फौजी, उन्होंने यहाँ पे टीन सेट बना रखा था। अब यहाँ पे एक पानी का कुंडा है और ये देखो इसका पुराना गेट है, यहाँ पे देखोगे। और यहाँ पे शायद एक पेड़ भी था, वो अभी टूट गया है।
ये इधर गले वगैरह है काफ़ी। अच्छा ये सर एक बात बताऊं, ये जो गले पे है ये ये चुन्नी, ये चद्दर चढ़ाते, कौन आते चढ़ाने के लिए?
पहली बार हाँ? हाँ। ये लोग चादर चढ़ाते हैं, ये सभी जाति के लोग आते हैं, सभी धर्म के लोग आते हैं यहाँ।
सभी लोग मानते हैं ना।
हम्म, सभी मानते हैं।
देखो कितने अच्छी बात है कि सर बता रहे हैं कि भाई यहाँ पे जो सभी जाति है ना, वो सभी जाति यहाँ पे आती हैं और पीर बाबा को चद्दर चढ़ाती हैं।
लो दिखाई दे रही है।
हाँ
अब ये भी कब्रें थी उस टाइम, इस जगह भी कब्रें थी, तो वो तो चलो सौ साल है या दो सौ साल पुरानी है, ये पता नहीं कितनी पुरानी है।
ये ये तो मिट्टी हो गई इसका तो पूरा, ये देखो।
हाँ मिट्टी भी होगी, जिप्सम की मिट्टी हो गई।
हम्म ये देखो गल जाता है जिसम तो जिप्सम तो गला देता है ना।
हाँ ऐसे तो नहीं गलता, सौ पचास साल तो नहीं गलता, लेकिन ये बहुत पुरानी है, यानी ये संकेत दे रही है अभी हजारों साल पुराना गांव है ये।
हाँ हाँ दोस्तों जैसा कि अभी आप लोग देख रहे हैं, हम लोग खड़े हैं भारत पाकिस्तान बॉर्डर के पास में। और
ये भी कब्र है, देखो ये ये स्थान भी कब्रों का है, यहाँ भी कब्रें थी।
अगर हाँ ये देखो,
अब इतनी मिट्टी मान लो इसके निशान भी बिल्कुल गायब हो गए, थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहे थे, बहुत पुरानी है, हो सकती है ये।
हाँ तो दोस्तों जैसा कि हम खड़े हैं भारत पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में है। यहाँ से अगर हम देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा 500 मीटर होगा। तो यहाँ पे देखो जो हजारों साल पुरानी भीम जाति के जो मुसलमान थे उनकी कब्र देखो। अगर जहाँ तक आप देखोगे ना तो आपको कब्र ही कब्र दिखेंगी। तो इससे पता लगता है कि भाई ये कितना पुराना गांव है, बहुत पुराना गांव है। और अगर हम थोड़ा और अंदर चले ना, इधर आओ शिवम भाई, तो ये मेरे को ऐसा लग रहा है कि जैसे ये तो शायद सौ डेढ़ सौ साल पुरानी कब्रें होंगी, क्योंकि इनके जो अभी ये ऊपर ये पिंडी सी बनी हुई है ना, ये अभी भी है।
हाँ
देखो ये देखो भाई, ये जिप्सम की मिट्टी है पूरी, ये देखो कब्र बनी हुई है पूरी ना। ये देखो जहाँ तक आप देखोगे, अब इसमें हो सकता है देखो अपने भाई पाकिस्तानी भाइयों की भी कब्र होंगी इसके अंदर, है ना, अपने हिंदू इंडियन इंडियन भाइयों की भी कब्र होंगी इसके अंदर। बहुत पुराना गांव है और ये पूरा रेगिस्तान है, पूरा बियाबान है, बस ऐसे ही खाली पड़ा है। और ये भी हमें देखने का मौका मिला पाकिस्तान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान बॉर्डर के पास में सर हमें लेके आए यहाँ पे, है ना, बहुत अच्छी बात। अभी सर आपके खेत वेत देखेंगे चल के उधर।
चलो।
दोस्तों अभी आप जो ये नज़ारा देख रहे हैं ना, ये आप रेत के खेत देख रहे हैं, ये भारत पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल जस्ट पास में। अगर आप देखो ना तो ऐसा लगेगा जैसे आपको ये हम लोग बॉर्डर की एक सीमा पे जो जीरो लाइन होती है उस पर खड़े हैं। और अभी हम चल रहे हैं सर के खेत देखने के लिए। सर हमें बताएंगे थोड़ा सा कौन कौन सी खेती होती है यहाँ पे, फसलें होती हैं।
बताओ सर कौन कौन सी यहाँ पे खेती होती है बॉर्डर के पास में?
यहाँ अभी सावनी में होती है मोठ और ग्वार और मूंगफली।
मोठ, ग्वार, मूंगफली।
हाँ ये
अच्छा, इनका जो टाइम है कटने का, बोने का और कटने का क्या क्या टाइम है?
ये टाइम है, जैसे मूंगफली का टाइम है छठे वो महीने है ना, हाँ छठे महीने में बो जाती है।
छठे महीने में बोई जाती है और कटने का
कटने का ग्यारहवें महीने में कट जाती है।
ग्यारह महीने में कट जाती है, यानी कि पाँच महीने का टाइम होता है।
हाँ मोठ है ये सातवें महीने में इनकी बुआई होती है और दसवें में कट जाता है।
और बाकी ये मोठ वगैरह सातवें महीने में उगाई होती है, दसवें में, यानी कि चार महीने का, तीन साढ़े चार महीने का, साढ़े तीन चार महीने का।
हाँ
ये कौन सी है, मोठ है या मूंगफली है?
ये मोठ
ये मोठ है। और इसके अलावा कौन सी फसल होती है सर्दी के टाइम में?
सर्दी के टाइम में चना, सरसों, गेहूं
हाँ, गेहूं, सरसों, चना। हाँ
जरूरत पड़ेगी तो अपने डिग्गी भर रखी है पानी के लिए, पाँच सात डिग्गी है खेत के अंदर।
हाँ। अच्छा, ये जो ये आपने बना रखे थे वो वाटर टैंक बना रखे हैं ये उधर,
हाँ ये बना रखे हैं, इधर बना रखे हैं, उधर बना, जगह जगह बना रखे हैं, तो इनको भर रखा है, जैसे जरूरत पड़ेगी तो सिंचाई कर देंगे।
हाँ, फिर सप्लाई कर देते हैं खेतों में सप्लाई। ये, ये भाई खेजड़ी का पेड़ है, देखो। राम राम, बढ़िया हो है जी? बढ़िया भाई। ये देखो अपने मजदूर भाई खेतों में काम कर रहे हैं, कृषक किसान। क्या कर रहे हो अभी? ये न्यार, हमारे न्यार बोलते हैं इसको। ये मूंगफली की जो फसल है ना, उसके अंदर ये फालतू का जो वेस्ट हो जाता है, खरपतवार, उसको भाई निकाल रहे हैं। क्या क्या नाम है अपना? ओम प्रकाश जी, पवन कुमार जी, और आप? सुनील कुमार जी। अच्छा, बॉर्डर के पास रहते हो, डर नहीं लगता है? हैं? <laughs> चौधरी तो है पर डर नहीं लगता है आपको? <laughs> भाई पाकिस्तान पास में है, पाकिस्तान कभी अपनी गंदी हरकत कर दे हैं, पाकिस्तान वाले डरते होंगे अपने से। <laughs> अच्छा, कैसा लगता है बॉर्डर के पास रहते हो? बहुत अच्छा लगता है, एकदम शांत वातावरण, फालतू कोई झंझट नहीं, नो टेंशन है, बहुत अच्छा लगता है। मैं अलवर से आया हूँ। हाँ, अलवर नाम सुना कभी अलवर का? अपने राजस्थान में ही है, यहाँ से करीब होगा छः सौ, छः सौ के सम, छः सौ के समथिंग होगा।
हाँ छः सौ किलोमीटर है।
हाँ, वहाँ से बीकानेर, बीकानेर से बज्जू, बज्जू से फिर बाइक से आए हैं। हाँ।